Hi everyone, welcome back to my channel. तो अभी बज गए हैं सुबह के पाँच और हम निकल गए हैं घर के लिए। इतना अच्छा है सुबह मौसम, इसलिए मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं सुबह सुबह वॉक पे आया करूँगी। एनीवेज़, ये है आईएसबीटी कश्मीरी गेट और यहाँ से बहुत पुरानी यादें जुड़ी हैं। यहाँ से हम घर जाते थे बस लेके। दिल्ली एनसीआर का स्काई वैसे आज सुंदर लग रहा है क्योंकि सुबह है इसलिए शायद। और ये हम बैठे हैं अपनी गाड़ी में। अभी हालत काफ़ी अच्छी है क्योंकि सफ़र अभी शुरू हुआ है। सफ़र अभी शुरू ही हुआ है और खाने पीने का काम पहले ही चल पड़ा है। तो हम पी रहे हैं अभी मॉर्निंग टी, इसलिए थोड़ी देर बैठे हैं और साथ में मन किया कि चलो कुछ खा भी लेते हैं, इसलिए साथ में हमने ऑर्डर कर दिया है चीज़ सैंडविच सबके लिए एक एक स्लाइस। ज़्यादा नहीं खा रहे हैं क्योंकि अभी ब्रेकफास्ट के लिए भी रुकना है। जहाँ भी हम कहीं खाने को रुकते हैं ना, उनके आसपास देखना आप इस तरह की शॉप्स होती हैं, बच्चों के टॉयज़ होते हैं और चीज़ें भी होती हैं। तो मैं बस उन्हीं को ही एक्सप्लोर कर रही हूँ, देख रही हूँ। वृषि बिल्कुल भी ज़िद नहीं करती कि मुझे ये दिला दो या वो दे दो। ये वाला शौक़ ना मुझमें बहुत ज़्यादा है कि मैं बस देखती रहती हूँ चीज़ों को और कई बार ले भी लेती हूँ। हमारी चाय हो गई है अब, इसलिए हम निकल रहे हैं अब फिर से अपने सफ़र पर। तो आप सोच रहे होंगे अब कहाँ चल दिए। वैसे हमने थोड़ा सा सफ़र तय कर लिया है, अब हम पहुँच गए हैं ब्रेकफास्ट करने सागर रत्ना में। जब हम साउथ इंडिया में रहते थे तब हम सागर रत्ना में बड़े फ्रिक्वेंटली जाते थे ब्रेकफास्ट करने के लिए। वहाँ का टेस्ट कुछ और होता है, अब यहाँ का कुछ और होगा। देखिए हम वॉशरूम में क्या कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा मिरर है, ऊपर भी है। <laughs> तो ये आ गया है हमारा डोसा, मेरा था मसाला डोसा और ऋषि का प्लेन डोसा। ऋषि ने बहुत कम डोसा खाया, उसका डोसा भी मैंने ही खाया, तो मैंने ऑलमोस्ट दो डोसे खा लिए और मेरी हालत बहुत ख़राब हो चुकी है। तो इस हैवी से ब्रेकफास्ट के बाद अब हम निकल चुके हैं अपने सफ़र पे। हम यहाँ पहले भी आ चुके हैं, ये करनाल में है जीटी रोड पे। इसी सेम बिल्डिंग में और भी रेस्टोरेंट्स हैं और पार्किंग स्पेस काफ़ी अच्छा है और खुला खुला है सब कुछ, इसलिए मुझे अच्छा लगा यहाँ। और आपको यहाँ काफ़ी साफ़ सुथरे वॉशरूम्स मिल जाएंगे जो कि बहुत मुश्किल होता है। तो अगर आप भी कभी यहाँ से गुज़रें तो यहाँ ज़रूर रुकें। हम तो यहाँ से अब ब्रेकफास्ट करके चल पड़े हैं। अब मैं आपको यही कुछ दिखा सकती हूँ क्योंकि जब भी हम घर जाते हैं तो बस ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर और चाय पानी के लिए ही रुकते हैं। अभी हम अम्बाला बाईपास से गुज़र रहे हैं और ये है वहाँ का धनुष गेट।
रिधि भी थोड़ी अनकंफर्टेबल हो रही है, अब होते ही हैं बच्चे जब इतना बड़ा सफ़र हो। तो मैंने बताया था ना आपको कि हमारा खाना पीना ही चला रहता है, बस वही चल रहा है। अभी हमें लगा कि बहुत गर्मी हो रही है, चलो नींबू पानी ही पीते हैं। और आप सब जो मेरा video देख रहे हैं, आप भी खूब सारा पानी पीजिए क्योंकि सच में ही गर्मी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। तो रिधि आराम से सोए, इसलिए मैंने अपना दुपट्टा लगा दिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा धूप आ रही थी बाहर से। तो फ्रेंड्स, इस बार का लंच ना बहुत ही स्पेशल प्लेस पे हुआ। स्पेशल इसलिए क्योंकि बहुत ही अच्छा व्यू था, बहुत ही अच्छी ग्रीनरी थी और आपको तो पता है ना मुझे ग्रीनरी कितनी अच्छी लगती है। इन्हीं छोटी छोटी आउटिंग्स में ना थोड़ी टांगें भी सीधी हो जाती हैं। तो देखिए एंट्रेंस ही कितना अच्छा है, कितना ग्रीन है और यहाँ बाहर भी बैठ के खाना खा सकते हैं, बट गर्मी बहुत ज़्यादा है इसलिए हम अंदर जा रहे हैं और बस रिधु का सिपर भी साथ साथ में लिए चलते हैं। बाकी सब तो अंदर हैं, मैं और ऋषि बाहर आ चुके हैं क्योंकि मैं तो भाई नहीं बैठ सकती जब इतना अच्छा प्लेस हो और हम अंदर बैठ के बस सिर्फ खाना खा रहे हैं, ऐसा नहीं हो सकता, इसलिए हम बाहर आ गए हैं। हम हैं नंगल में रुके हुए और रेस्टोरेंट का नाम है chief the beer bar restaurant. ऐसा मत सोचिएगा कि हम बियर पीने के लिए रुके हैं, बट यहाँ रेस्टोरेंट भी है, हम लंच करने रुके हैं। और ये देखिए नंगल में जो ये नहर है कितनी सुंदर लग रही है, पानी कितना हरा हरा लग रहा है। और यहाँ बीच में थोड़ा जंक्शन है जिसकी वजह से गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ दिखती हैं। तो बस हमारा थोड़ा सा घूमना फिरना और फ़ोटो सेशन हो गया है। अब हम वापस जा रहे हैं, हमारा लंच भी आ चुका है तो पहले पेट पूजा कर लेते हैं। तो हम बस निकल ही रहे थे कि बच्चों के पापा को याद आ गया कि हमने तो देखा ही नहीं, इतना अच्छा नज़ारा है, तो हम भी पीछे पीछे आ गए। ये वो एरिया है जहाँ टेबल चेयर लगे हैं, वहाँ मज़े से बैठ के और नहर को देखते हुए खाना खा सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। पेड़ों की छाया है, ठंडी ठंडी हवा चली है, जिससे पता ही नहीं चल रहा है कि इतनी ज़्यादा गर्मी है। बहुत ही अच्छे लंच के बाद अब हम फिर से निकल चुके हैं अपना बाकी का सफ़र तय करने के लिए। इस तरह हरे भरे और नीले नीले आसमान के बीच से निकलता हुआ रोड कितना सुंदर लगता है। और अब हम हिमाचल में एंटर हो चुके हैं। हमारे स्वागत के लिए इतना बड़ा गेट लगा हुआ है। थोड़ा सा टाइम यहाँ फाटक पे लग गया, पर चलो इसी बहाने हमने ट्रेन भी देख ली। तो ये जो पहाड़ियाँ हैं ना, ये शो करती हैं कि हम एक्चुअल हिमाचल में अब एंटर हो चुके हैं। और अब देखिए कहाँ पहुँच गए हम। अब हमारा चाय का टाइम हो गया है जी। रेस्टोरेंट की एंट्रेंस बहुत ही सुंदर है, बहुत सारे सुंदर सुंदर प्लांट्स हैं और जो मेन अट्रैक्शन है वो है ये बीच में लटका हुआ इतना सुंदर प्लांट। अलग ही वाइब है इस जगह की और बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस है। आप खिड़की से झांक के बाहर देखेंगे तो आपको हरी भरी पहाड़ियाँ दिखेंगी। हम जितनी बार भी यहाँ से क्रॉस होते हैं हम यहाँ ज़रूर आते हैं, बैठते हैं, क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ आके।
तो बस हमारा खाना पीना हो गया, अब हम निकल रहे हैं घर की तरफ। और इतनी अच्छी हवा चली है ठंडी ठंडी कि मैं बता नहीं सकती आपको, एकदम मज़ा आ गया है। शाम हो चुकी है और हम ऑलमोस्ट पहुंच ही चुके हैं। तो ये है सरकाघाट का डिग्री कॉलेज। तो हम चले हैं कृष्णा ट्रैवल्स के पीछे पीछे अपनी मंजिल की ओर। ये सरकाघाट के जो बड़ी सी बिल्डिंग है ना, यहाँ लगती है सेल, एक मेला टाइप शॉप है, सब कुछ मिलता है। और यहाँ से थोड़े से आगे जाके है हमारा पोस्ट ऑफिस और इसके थोड़े से आगे जाके है आईपीएच का ऑफिस। तो अभी हम पहुँच गए हैं सरकाघाट के बस स्टैंड में, जो कि हमारा डेस्टिनेशन है, समझ लीजिए। और इस बस स्टैंड में पता नहीं कितनी बसें लटक लटक के पकड़ी हुई हैं मैंने। तो ये देखिए ग्रीन कलर की वॉल्वो खड़ी है हिमसुता, ये जाएगी दिल्ली, शाम के छः बजे या साढ़े छः बजे जाती है।
फाइनली घर पहुंच चुके हैं।
और बहुत ज़्यादा थक भी गए हैं, ऐसा मन कर रहा है बस सो जाएं, पर जो ज़रूरी काम होते हैं वो तो पहले निपटाने ही पड़ते हैं, बस वही निपटा रही हूँ। जब मैं आपसे अगली video में मिलूँगी तब तक मैं बिल्कुल फ्रेश हो जाऊँगी, तो इसलिए अब आपसे मैं विदा लेती हूँ। I hope कि आज की video आपको अच्छी लगी हो, और लगी है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और खुश रहिएगा। Bye, good night.